bhagalpur जिले में अपराध का ग्राफ लगातार बढ़ता ही जा रहा है। ताजा मामला बबरगंज थाना क्षेत्र के मोहद्दीन नगर का है, जहां एक आभूषण दुकान में दिन दहाड़े बाइक सवार अपराधी ने लगभग एक लाख रुपए मूल्य के सोने का जेवर लेकर फरार हो गए। दुकानदार पुरुषोत्तम पुद्दार ने बताया कि दिन में एक बाइक पर दो युवक दुकान पर आया और एक लॉकेट दिखाने को कहा। जब हमने लॉकेट दिखाया, इसी बीच में एक पुड़िया में लगभग दस सोने की बाली थी, जो बाइक सवार अपराधी लेकर फरार हो गया। जिसके बाद बबरगंज थाना को सूचना दी गई। मौके पर थाना की गश्ती गाड़ी पहुंची और जांच में जुट गई। लोक आस्था के महापर्व छठ को प्राकृतिक पर्व के तौर पर मनाया जाता है। इसमें बांस के बने सूप और डाला का विशेष महत्व है। इसे शुद्ध और पवित्र माना गया है। पिछले एक महीने से कारीगर सूप बनाने में जुटे हुए हैं। ये लोग बांस से सूप बना रहे हैं। महादलित समुदाय के लोग अपने हुनर का कमाल दिखा रहे हैं। इसके बाद भी इन कारीगरों का जीवन बदहाल है। चार दिनों के छठ महापर्व को लेकर सोमवार से नहाय खाए के साथ शुरुआत हो गई। बांस के सूप पर पूजन सामग्री रख छठ व्रतियां सूर्योपासना के महापर्व पर अर्घ्य अर्पण करती है। मल्लिक परिवार के लोगों का यह पुश्तैनी काम है। लोक आस्था का रंग रोड किनारे दिखने लगा है। परिवार को दो वक्त की रोटी उपलब्ध कराने के लिए ये लोग छठ पर्व का खास इंतजार करते हैं। कच्चे हरे बांस को काट कर पहले उसे टुकड़ों में काटते हैं, फिर उसकी पतली पतली खपच्चियां बनाई जाती है। फिर उसके बाद शुरू हो जाता है सूप को आकार देने का काम। सूप बना रहे कारीगर बम बम बसफोड़ ने कहा कि पिछले साल की तुलना इस बार बिक्री तो हो रही है, लेकिन उचित दाम नहीं मिल पा रहा है।
हर साल के तरह अबकी साल भी उतने सूप बिकले पर पर साल अबकी बाहरी सूप आबी से हमरो लोकल सूप के दाम बहुत कम हो गेलै।
bhagalpur में छठ महापर्व को लेकर जिलाधिकारी सुब्रत सेन, वरीय पुलिस अधीक्षक निताशा गुड़िया, जिला प्रशासन और नगर निगम के अधिकारियों के साथ बरारी पुल घाट से सबौर और बूढ़ानाथ घाट तक विभिन्न घाटों का निरीक्षण मोटरयान से किया। निरीक्षण के दौरान अधिकतर घाटों पर दलदल की समस्या दिखाई दी। वहीं जिलाधिकारी ने बताया कि 24 घंटे घाट पर कार्य कर उसे ठीक करने का निर्देश नगर निगम प्रशासन को दिया गया है। जिलाधिकारी का कहना है कि घाटों पर पानी कम होने के कारण दलदल की समस्या है। वहीं उन्होंने आम लोगों से कोरोना को लेकर अपील की है कि जहां तक हो सके घरों में ही तालाब बनाकर छठ पर्व करे, जिससे कोरोना गाइडलाइन का भी पालन हो। वहीं वरीय पुलिस अधीक्षक निताशा गुड़िया ने घाटों पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए जाने की बात कही है। प्रकृति से जुड़ा अनूठा आस्था का महापर्व छठ को लेकर पूरा बाजार सज चुका है। कहीं नारियल, सूप, डाब, हल्दी तो कहीं फलों की दुकानें लग गई है। पूरे बाजार में काफी भीड़ देखने को मिल रही है। मीडिया से बात करते हुए दुकानदारों ने बताया कि इस बार बिक्री अच्छी है। पिछली बार वैश्विक महामारी कोरोना के चलते हम लोग मर गए थे।
जबकि पिछले साल सूप दो सौ रुपया जोड़ा बिका था, लेकिन इस बार अस्सी रुपया जोड़ा ही बिक रहा है, फिर भी बिक्री ज़्यादा है। वहीं नारियल विक्रेता ने कहा कि पिछला बार सौ रुपया करके नारियल बिका था, लेकिन इस बार अस्सी रुपया जोड़ा नारियल बेच रहा हूं। इस बार का बाजार हम सभी व्यापारियों के लिए अच्छा है और उम्मीद है कि अच्छी बिक्री होगी।
बीस रुपये जोड़ा है, एक सौ चालीस टका जोड़ा है।
अस्सी रुपया जोड़ा है।
पहले की अपेक्षा इस बार का रेट का क्या स्थिति है?
इस बार बढ़िया ही रहेगा और महंगा होगा।
पहले की अपेक्षा जो रेट थी कोरोना काल के पहले की, पहले पिछले साल की अपेक्षा इसका रेट क्या है अभी?
हाँ, पिछले साल दो सौ रुपया जोड़ा था,
हम्म। इस बार
अस्सी रुपया जोड़ा।
कैसा चल रहा है?
ठीक ठाक ही चल रहा है सर, और मार्केट भी थोड़ा सा हल्का जोर में है अभी तो। आज कद्दू भात है और कल है परब खरना, तो जोर में रहेंगे मार्केट।
रहा है।
सूप एक सौ बीस रुपये जोड़ा है, एक सौ साठ रुपये जोड़ा है, एक सौ चालीस रुपये जोड़ा है। और वो डाला सब है, ये एक सौ तीस का है। देखिए, इससे थोड़ा बड़ा आएगा, ये अढ़ाई सौ का है, ये अढ़ाई सौ का है, ये लास्ट दो सौ में बेचते हैं सर हम लोग।
ठीक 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 रहने दीजिए। पहले की अपेक्षा इस बार कैसी बिक्री है?
देखिए, पहले तो मार्केट जो था सब ठीक ही था सर, तो अब तो हर जगह बिकने लगा, चारों पट्टी बिकता है, बाजार मार्केट में भीड़ कम लगता है, इसलिए थोड़ा परेशानी हो रहा है।
तो बिक्री कैसी हो रही है?
बिक्री मिला जुला के ठीक है, लेकिन उतना भी ठीक नहीं है।
लोक आस्था के महापर्व छठ में सुल्तानगंज के महादलित परिवार की भूमिका अहम ही नहीं होती बल्कि बढ़ जाती है। यहाँ निर्मित सूप से सुल्तानगंज प्रखंड के कई पंचायत के छठव्रती महापर्व करती हैं। सूप के लिए यहाँ के महादलित परिवार को तीन माह पूर्व से ही ऑर्डर आने शुरू हो जाते हैं। यहाँ सैकड़ों महादलित परिवार के सदस्यों को इस समय रोजगार मिल जाता है। सभी परिवार के सदस्य मिलकर सूप बनाने में एक दूसरे की मदद करते हैं, जिससे इन लोगों को हजारों रुपए की कमाई हो जाती है। लोक आस्था के इस पर्व के दौरान महादलित परिवार का रोजगार चरम पर होता है। इससे इन लोगों की आमदनी चौगुनी हो जाती है। हालांकि इस वर्ष सूप के दाम 100 से 200 के बीच रखी गई है।
कितना उचित मुआवजा मिले, दाम मिले छौ?
दू तीन सौ तऽ नहि।
कितना दाम में बेची रहो छौ?
अभी मिले एक सौ रुपया।
मेहनत के हिसाब से पैसा नहीं मिले छौ।
नहीं।
मेहनत के हिसाब से पैसा नहीं मिले पारी। अब पैसा नहीं मिले पारी रहो छौ।
कुछू नहि, कुछू नहि।
मेहनत के अनुसार पैसा नहीं मिले पारी छौ। कितना सूप बनायल तब?
पेट तऽ ढेर में छै कत्ता बता चार गो पाँच गो कमचा चीरो चार गो पाँच तब बहुत सामान अढ़ाई सौ तीन सौ में ओकरा चीरो फाड़ो इतना बर्बादे हो गेलो, कोई कीमत नहीं।
कितना सूप? एक दिन में बहुत मेहनत छै ना। अभी।
सुल्तानगंज के सभी छठ घाटों को तैयार करने के लिए नगर परिषद ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। सभी गंगा घाटों पर कर्मियों को लगाकर घाटों की साफ सफाई कर दुरुस्त किया जा रहा है, लेकिन पंचायतों में यह बेड़ा युवाओं ने उठाया है। शिवनंदनपुर गांव के दर्जनों युवा हाथों में कुदाल व झाड़ू लेकर कठपुलवा छठ घाट की सफाई व मरम्मती करने में लगे हुए हैं। इस कार्य में रंजीत, राम प्रवेश, टाइगर, तुलसी, पीयूष, धर्मेंद्र संतोष सहित कई युवा शामिल हैं। लोक आस्था का महापर्व छठ की शुरुआत आज से कद्दू भात के साथ हो गई। वहीं सभी लोग छठ घाट की तैयारी में जुट गए हैं। इसी कड़ी में नाथनगर के करेला गांव स्थित पोखर में युवा समाज सेवी विजय यादव की निगरानी में भी साफ सफाई कराई जा रही है। विजय यादव ने कहा कि छठ व्रतियों और घाट पर आने वाले श्रद्धालुओं को किसी प्रकार की परेशानी न हो, इसका खास ख्याल रखा जा रहा है। शुद्धता और पवित्रता का भी खास ख्याल रखा जा रहा है। जगह जगह लाइट व अन्य सुविधाएं भी घाट पर कराई जा रही हैं। इस घाट पर सैकड़ों की तादाद में श्रद्धालु भगवान भास्कर को अर्घ देने के लिए पहुंचते हैं। लोक आस्था का महापर्व छठ की शुरुआत आज से हो गई। लोगों के द्वारा छठ घाट की साफ सफाई शुरू हो गई है। इसी कड़ी में नाथनगर स्थित चंपा नदी में नाथनगर सार्वजनिक पूजा समारोह समिति अध्यक्ष पप्पू यादव की निगरानी में साफ सफाई कराई जा रही है। पप्पू यादव ने कहा कि छठ व्रतियों और घाट पर आने वाले श्रद्धालुओं को किसी भी प्रकार की परेशानी न हो, इसका खास ख्याल रखा जा रहा है। वहीं शुद्धता और पवित्रता का भी खास ख्याल रखा जा रहा है। घाट पर श्रद्धालुओं की काफी भीड़ जमा होती है। इस बार नदी में पानी की अधिकता है, जिसको ध्यान में रखते हुए नदी में बैरिकेडिंग व जगह जगह लाइट व अन्य सुविधाएं भी घाट पर कराई जा रही हैं। भागलपुर के सुल्तानगंज प्रखंड में कृषि विभाग कार्यालय परिसर में रबी फसल महोत्सव को लेकर कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम का शुभारंभ प्रखंड विकास पदाधिकारी मनोज कुमार मुर्मू के द्वारा किया गया। कार्यक्रम के दौरान प्रखंड विकास पदाधिकारी मनोज कुमार मुर्मू को कृषि पदाधिकारी अजय मणि के द्वारा बुके देकर स्वागत किया गया। कार्यक्रम के दौरान सभी किसानों को रबी फसल के उत्पादन के बारे में विस्तार से बताया गया। साथ ही बकरी पालन में प्रशिक्षण प्राप्त किए पांच किसानों को प्रमाण पत्र से सम्मानित किया गया और मशरूम की खेती में प्रशिक्षण प्राप्त किए पांच महिलाओं को प्रमाण पत्र दिया गया। इस दौरान उप परियोजना निर्देशक प्रभात सिंह, कृषि वैज्ञानिक ए के मौर्य, किसान सलाहकार समिति अध्यक्ष विभूति कुमार, मैंगो मैन अशोक चौधरी, कृषि समन्वयक ब्रजेश कुमार शर्मा, एस के तिवारी, अंबुज राकेश, बीटीएम लक्ष्मण प्रसाद यादव, कृषि हित समूह के चांदमानी भारती, निशा शर्मा, बबीता देवी, रीना देवी, दिलीप कुमार, अभिनव कुमार सहित प्रखंड के तमाम किसान मौजूद थे।
भागलपुर के नौगछिया शहर में नशा मुक्ति जागरूकता अभियान चलाया गया, जिसके तहत नौगछिया पुलिस ने एक रैली निकालकर लोगों को नशा मुक्ति का संदेश दिया। जागरूकता अभियान का नेतृत्व नौगछिया आदर्श थाने के थानाध्यक्ष इंस्पेक्टर भरत भूषण कर रहे थे। तो मौके पर नौगछिया नगर परिषद के मुख्य पार्षद प्रतिनिधि प्रेम सागर उर्फ डब्लू यादव भी मौजूद थे। अवसर पर थाना अध्यक्ष इंस्पेक्टर भरत भूषण ने कहा कि नशा किसी भी सूरत में आदमी को बर्बाद कर देता है, इसलिए नशे से दूर रहकर ही लोग अच्छा नागरिक बन सकते हैं और समाज में एक आदर्श स्थापित कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि पूरे बिहार में शराबबंदी है, ऐसे में जो भी लोग अवैध शराब का सेवन कर रहे हैं वो मानक के अनुरूप नहीं है। जो शराब चोरी छिपे आप तक पहुंच रहा है वो शराब जहरीली हो सकती है, जिसे पीने से आपकी जान जा सकती है। ऐसी स्थिति में नशे से तौबा करें और लोगों को भी नशा नहीं करने दें। उन्होंने आम लोगों से शराब के संदर्भ में सूचना पुलिस के साथ साझा करने की भी अपील की। जागरूकता रैली नौगछिया के नोनिया पट्टी, मुसहर पट्टी होते हुए पूरे शहर का भ्रमण किया और लोगों को विभिन्न तरह के नारों और स्लोगनों के माध्यम से नशा न करने की सलाह दी गई।